पोलिटिकल पार्टियां सारी की सारी एकी बात बोल रही थी न्यूस चैनल एकी बात बोल रहे थे जितने धरम गुरु हैं सद्गुरु के वहाँ भी सत्संग करना है तो वेक्सिन लगा के सेटिफिकेट चेक करवाओ राधा स्वामी का सत्संग चेक करना है तो वहां भी जाओ रामरहीम वालों का चेक करना है वहां जाना है तो वहां जाओ दूसरे किसी जगे पर भी अगर कोई उनका संत बैठा है सो कॉल्ड संत जैसा कैसा भी है वो संत के वहाँ सत्संग करने जाओगे तो आपको vaccine का certificate दिखाना था मंदिर में दर्शन करने के लिए भी आपको vaccine काính certificate अनेवार ये था traveling के लिए तो चलो यह तो छोटी चीजएं थी traveling के लिए तो बात तो यह है कि जो सत्संग कर रहे हैं, जो दुनिया को, देश को, मानवता को ग्यान का पाथ पड़ा रहे हैं, वो ग्यानी महापुरुष्ठ सोकॉल्ड संथ वो भी चहरे हैं कि वेक्सिन लगाओ, अब दो तरीके हैं, या तो उन संथों को पता नहीं था कि ये वेक्सिन में क्या है, तो वो ग्यानी है या तो उसको मालूम नहीं है कुछ भी और जब उसे कुछ मालूम नहीं है तो वो दुनिया को मानवता का पाट के से पढ़ा देगा और अगर उसे मालूम है तो फिर वो कमीना है वो जान बुझ के नहीं बता रहा है खुद तो नहीं लगवा रहा है लेकिन अपनी जंता को कह रहा है कि तुम लगवा के भीड़ों की तरह मरो तो एक भी महात्मा सो कोल्ड ऐसा नहीं था जिसने इसके बारे में बोला हो यहां तक के खुद शंकराचारी है उसने भी यह नहीं कहा कि वैक्सिन सही है या गलत है उसने भी यह कहा क्यूंकि इसमें गाएं के बचडे का खुण यूज हो रहा है इसलिए मत यूज करो मतलब उसने भी धार्मिक पक्ष बताया असली बात वो भी नहीं बोल पाया यानि धर्म की बात करने वाला कोई भी आदमी धर्म पर टिका हुआ नहीं था अब यह इतनी सारी मैंने सब के खिलाब बोल दिया सारी पोलिटिकल पार्टी सारे अध्यात्मिक नेता मैं तो कल्ला पड़ जाओंगा ना बनलब यह जितने लोग हैं सारे किसी ना किसी के तो चेले हैं किसी पार्टी को पक्का वोट करते हैं किसी नेता के पक्का जान का रहे हैं, किसी धर्म गुरू के पक्का जान का रहे हैं, तो अगर जो दिमाग का इस्तेमाल करेंगे, तो वो अपने उस बड़े जो नेता या अपना गुरू है, उसको उसके गला पकड़ेंगे, उससे पूछेंगे, और अगर वो बेवकुफ हैं